10.1 एक्सरसाइज संपूर्ण पूरी करने के बाद बच्चो चलो हम स्टार्ट करते हैं नई आ टोपिक 10.4 जिसका नाम है एडिशन ओफ वेक्टर्स ठीक है वेक्टर्स का एडिशन कैसे करते है पहले वेक्टर्स का एडिशन करने से पहले हम एक बात को देख ले थे कि मानली हम लोग बनाओ क taką मानलोग करूं कि यह गर है ओ अर हमने लास्ट लेक्टर्स के अंधर देखा था कि यह वेक्टर्स जो है यह वेक्टर के यदी मैं इस प्रकार से स्केल कर दूं यहाँ से सकेल कर दूँ और यहां पर में कुछ भी लिख दूँ लेटस से यहां से इस परकर से मैं कर दूँ कि भई सकेल 1 सेंटिमितर या 5 सेंटिमितर ऐसा मैं कर दूँ तो आपको यह देखना होता है बचो कि 1 2 3 4 और 5 यह 5 5 parts है यह पूरे, पूरे के पूरे vectors के कितने parts हुए, total 1, 2, 3, 4, 5, 5 parts हुए, एक part जो है उसका एक part जो है वो 5 cm का है, यदि एक part 5 cm का है, या तो मैं यहाँ पर कर दू 1 unit, वन यूनिट कर दू तो इसका मतलब यह हुआ कि इसका 5, 1, 2, 3, 4, 5 5 parts है, it means that इस vector का जो magnitude है इस vector की जो magnitude है वो है 5 unit समझ मैं ही बात इस vector की magnitude हुई 5 unit अब आप सोचो यदि मैं इसको 5 के साथ divide कर दू है ना, इसी vector को इसी vector को मैं 5 के साथ divide कर दू, समझ मैं आ रहे हैं बात इसकी magnitude को मैं 5 के साथ divide कर दू, तो मुझे क्या मिलेगा एक छोटा सा इतना unit मिलेगा की नहीं इतना जो मिलेगा ना, 1, 2, 3, 4, 5, उसके 5 है total, उसके मैं 5 piece कर दू, 5 piece कर दू, 1, 2, 3, 4, 5, मैं total 5 piece कर दू तो एक-एक piece जो है, एक-एक piece, वो इतना इतना होगा की नहीं, फिर दूसरा piece होगा, फिर तीसरा piece होगा, फिर चोथा piece होगा, इस प्रकार से उसके piece होगे ना, तो यह जो एक-एक piece है ना, इसको कहता है unit vector क्या कहता है? unit vector और unit vector हमें कब मिला? जब हमने पूरे वेक्टर A को पूरे वेक्टर A के कितने पीस किये 5 पीस किये और यह 5 पीस मोड़े तो क्या उसका magnitude तो यह last lectures के अंदर हमने देखा था कि कोई भी वेक्टर की unit vector कैसे मिलती है कोई भी वेक्टर की unit vector यदि हमें प्राप्त करनी हो तो हम कैसे प्राप्त कर सकते है वेक्टर को उसके ही magnitude के साथ है इट्स magnitude उसकी ही magnitude के साथ आप divide कर दो समझ मैं ही बाद तो आपको क्या मिलेगा unit vector मिलेगा example के दोरों पर यह दिए मैं आपको बात करूँ कि मान लो कि मेरे पास एक vector है A vector है जो है 2i cap ठीक है यह जो unit vector है उसको i cap, j cap, k cap कहते है न तो i cap minus 3 j cap plus 5 k cap मान लो कि यह मेरे पास vector है अब इस vector की मुझे unit vector find करने है find unit vector of A find unit vector of A A की unit vector मुझे ढूणनी है तो मैं कैसे ढूणनूँगा बचो A की unit vector मेरे को कैसे मिलेगी तो मैं क्या करूँगा unit vector A को A cap से represent करते है A के माथे पर छोटा सा cap कर दूँग तो इसको कहते है A का unit vector A का unit vector कैसे मिलेगा तो A vector को उसी के ही magnitude के साथ यह मैं divide कर दूँँ तो मुझे मिलेगा unit vector तो कैसे मिलेगा unit vector पहले A vector में यहां पर लिखता हूँ 2, 3 और 5 है मैं simple से पहले लिखता हूँ यहां पर 2, 3, minus 3, 5 ठीक है? 2, minus 3 और 5 को मैं को मैं I cap, J cap के के बाद में लिख लूँगा ठीक है? upon उसकी magnitude आपको पता है vector के magnitude के से profile करते है X का square, plus Y का square, plus Z का square यानि 2 का square minus 3 का square plus 5 का square तो अब यह क्या होगा बच्चों देखो 2, 3, 2, minus 3, और 5 as it is और उसके नीचे 2 का square कितना होता है? 2 का square 4 minus 3 का square 9 और 5 का square 25 तो यह total कितना हुआ? 2, minus 3, 5 और यह कितना होगा? 9, 10, 11 9, 10, 11 9, 10, 11, 12, 13 और 25 है ना? 9, 4, 25 होगा 38 ठीक है? 9, 10, 11, 12, 13 13 और 25 होगा 38 तो यह होगा root में 38 तो बच्चों यहां से clearly आप देख पार है 38 इसके नीचे, इसके नीचे, इसके नीचे तीनों की नीचे लिख सकता है that means 2 root 38, 2 by root 38 और पहला था वो क्या था? देखो, पहला था वो क्या था? 2 था और 2 के साथ क्या था? I cap था तो मैं यहां पे लिखूंगा I cap minus 3 के नीचे भी root में 38 जे के प plus 5 के नीचे भी root में 38 के के प तो यह बच्चो मुझे मिल गया A का unit vector इसको कहते है A का unit vector मैं आपको homework में दे रहा हूँ यदि A vector जो है unit vector है उसके आप magnitude ढूंडेंगे ना तो भी आपको 1 मिलेगा उसके लिए आपको क्या करना होगा? root लगा यह x का square, y का square, z का square formula तो पता ही है बस तो लगा दो 2 upon root 38 का square plus minus 3 upon root 38 का square plus 5 upon root 38 का square बच्चो आप इसको solve करना तो मैं आपको बताता है हूँ guarantee के साथ कहता हूँ इसकी जो total value है magnitude है वो 1 मिलेगी इसलिए तो इसको कहते है unit vector unit vector की magnitude 1 होती है ठीक है? तो इस प्रकर से आपने vector A का unit vector निकालना सीखा और unit vector कैसे निकला? कोई vector को उसी के ही magnitude के साथ यदि हम विभाजन कर दे divide कर दे तो उससे मिलने वाला जो हमर नंबर है उससे मिलने वाला जो vector है वो unit vector होगा और ये graphically यही बात को indicate करता है कि आपके पास एक vector था और आपने उसको टुकडे कर दिये अब बड़ी simple सी बात है देखिया समझने वाली बात है कि यदि मेरे पास कोई vector है मान लेज़े कि ये मेरे पास vector है और इसके मैंने तीन piece किये है या तो मान लो मैंने उसके 4 equal piece किये इसके मैंने 4 equal piece किये तो हर एक जो piece है उसको मैंने क्या नाम दिया unit vector अब मान लो कि मैं इस vector के साथ किसी को multiply कर दू समझना है बात इस vector को किसी के साथ multiply कर दू जैसे कि मान लो कि मैं 3 के साथ multiply कर दू या तो यह समझनो 2 के साथ multiply करू ये मेरे पास एक vector बहुत easy topic है बच्चो मानलों कि ये मेरे पास vector A है और इसके उपर मेंने सिर्फ 1, 2 और 3 total 3 part है, मुलब इसका magnitude 3 unit है इसका magnitude कितना है? 3 unit है, अब मैं इसको 2 के साथ multiply कर दूँगा 2 A vector इसको multiply करूँगा तो क्या होगा? initial point तो यही रहेगा initial point तो यही रहेगा, पर इसके जो length है ना इसके जो length है ना वो बढ़ जाएगी 1, 2, 3 4, 5, और 6 total कितने piece होगे इसके दिखे पहले 3 थे, पर अब कितने हुए? 1, 2, 3, 4, 5, 6 मुलब 2 के साथ multiply करने से vector लंबा हो जाता है? हाँ, vector लंबा हो जाता है तो इसका मुलब simple है कि यदि इस vector को मैं आधा करूँ, मतलब divide by 1 by 2 से multiply करूँ तो फिर यह कितना होगा? तो यह फिर vector initial point यही पे रहेगा पर अब जो है ना, वो देखने वाली चीज़ है एक रहेगा 1 का piece और एक रहेगा आधा piece तो यह क्या indicate करता है? कि कोई vector को आप direction यही रखते हो vector के साथ कोई number multiply करते हो, तो direction यही रखते हो उसके magnitude बदल जाती है समझे? नहीं, इसको कहते है scalar के साथ multiplication vector का scalar के साथ multiplication समझे? महीं बाद उसी परकार same to same traffic आप समझ सकते हो, बच्चो, यदि कोई unit vector है, है ना? vector A का कोई unit vector है, तो आपको पता है कि vector A का unit vector बूले, तो छोटा vector एकदम छोटा vector, अब unit vector को मैं 5 से multiply करूगा तो इसका मतलब क्या होगा? मानलो कि यह unit vector है, पर अभी मुझे unit vector के साथ 5 को multiply करना है, तो क्या होगा? इसके 5 बार unit vector 1 time, फिर 2 time, फिर 3 time, फिर 4 times and then 5 times, ऐसा एक vector बन जाएगा, मानलो कि unit vector जो मेरे पास है, उसको मैंने 3 के साथ multiply कर दिया, तो initial point तो इदेरीच रहेगा, पर यहां से 1 यहां से 1 यहां से 2 यहां से 3, तो vector की direction आप देख पा रहे हो, एक ही है vector की direction क्या है? एक ही है पर उसकी magnitude जो है न, वो बदल जाती है इसको कहते है, unit vector का multiplication by scalar, तो बचो, उमीद आपको इतना समझ में आ गया होगा, जब questions करेंगे आपको ज्यादा पता चलेगा, अब हम पढ़ते है, addition of vector, दीक है, addition of vector हमरा पर चल रहा है, यह आपको मेंने थोड़ा recap कर दिया क्योंकि आपके exams भी चल रही है, तो addition of vectors addition of vectors, vectors का addition कैसे करना है? तो vector का addition बड़ा simple है मान लीजी कि मेरे पास यह vector a है और फिर इसका मतलब है initial point इसका यहाँ पर है, terminal point यहाँ आए, तो इसको कहते है a vector अब मेरे पास मान लो के एक दूसरा vector है, यहाँ से इस प्रकर से, let us give the b vector इसका नाम है b, तो इसका initial point यहाँ पर है terminal point यहाँ पर है, और आपको पता है भी कोई भी vector को define कैसे करते हैं, अब physics में भी पढ़ गए हो कि terminal point minus initial point, यहाँ रखिए गया इस बात को, कोई भी vector को define कैसे किया जाता है, terminal point minus initial point उसके coordinates को minus करके, I cap, J cap, K cap, J cap का दो, तो हो जाता है वो vector यह vector, यह हुआ, यह vector भी हुआ अब इसका addition कैसे करेंगे तो, एक का साधर हरवासा में बोले, तो एक का tail, दूसरे का head, पहले का head tail, दूसरे का head तो अब यहाँ से return, ऐसा में vector बनाऊ ना बच्चो, ऐसा vector बनाऊ ना, तो यह जो vector है ना, वो vector क्या कहलाता है, A plus B vector कहलाता है, A और B का addition समझ मैं ही बात, A और B का क्या है यह, addition है, आप ऐसे भी समझ सकते हो, मानलो के मेरे पास यह vector A है फिर यहाँ से मानलो मेरे पास दूसरे vector B है, तो अब तीसरे vector उसके opposite, head से head टकराना चाहिए, head से head टकरा या ना, तो वो मुझे मिलेगा A vector और B vector का addition यानि A plus B vector तो इसको कहते है triangles low, triangles low से हमने vector का addition किया बच्चो और इसमें ही आप subtraction भी कर सकते हो, मानलो कि मैंने, आपको पता है कि कोई vector को minus 1 से multiply करें से उस vector का magnitude वही रहता है बस direction चेंज हो जाती है, मानलो मैं B vector को minus 1 से multiply करू तो अब वो vector कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा, आप पीछे direction में direction बदल जाएगी 180C degree पर गूम जाएगा vector और ये बन जाएगा minus B vector, अब A vector यहाँ पर है B vector यहाँ से ऐसे, minus B vector यहाँ से गया, तो अब ये मुझे जो मिलेगा ना ये मुझे जो मिलेगा ना बच्चो वो मुझे क्या है A plus minus B का addition है ये जो है वो A plus minus B का addition है और आप इसको simplify करेंगे तो क्या कहेंगे A vector minus B vector तो basically ये तो subtraction हुआ दो vector का इसका मलब ये हुआ या तो addition हो, या तो subtraction हो addition और subtraction triangle low से हो सकता है एक बार और practice कर लेते बच्चो जैसे कि मेरे पास ये vector A है और मान लो कि मेरे पास ये दूसरा vector है B ऐसे ऐसे है vector B ये vector B है तो vector A ऐसे गया vector B ऐसे गया तो इसको join करू तो ये मुझे क्या मिलेगा A plus B मिलेगा A plus B मिलेगा पर मुझे तो करना है A minus B मुझे तो A minus B करना है तो B के में देशा बदल दूँगा ना B की direction चेंज कर दूँगा B की direction कैसे चेंज होगी तो यहां से B को minus 1 multiply करो तो magnitude उतना ही रहेगा बस direction में क्या हो जाएगा बस चोज देखो direction में क्या हो जाएगा चेंज इस हो जाएगा इसकी direction बदल दी ठीक है कहलाएगा वो minus B vector और अब इनको जोइन करोना S है तो यह हो जाएगा A vector minus B vector तो triangle low से आप इसको समझ सकते हो vector A और vector B की minus और plus कैसे करते है तो एक बात clear cut हो गई कि यदि मेरे पास कोई vector है मानलो की एक vector है P Q यह P Q vector है इसका P point initial है Q point ending है तो इस vector का नाम क्या होता है इस vector का नाम होता है P Q vector ठीक है अब मानलो कोई बच्चे ने इसके direction बदल नहीं है तो वो minus से multiply करेगा किसको इसको minus से multiply करेगा तो यह ऐसे लिखेगा minus sign पहले Q लिखू ठीक है minus sign पहले Q लिखू और फिर P लिखू तो इसका मलब है initial point of Q हो गया initial point of Q हो गया और terminal point of P हो गया direction क्या हो गई बदल दी तो यह हो गया minus Q P यह ना P Q को ऐसे represent करेंगे minus Q P को ऐसे represent करेंगे समझ महारी बात कि नहीं बच्छो इसका मलब हो है कि minus sign और alphabets को यदि मैं change कर दू तो मैं vector के direction बदल सकता हूँ magnitude में कोई भी परकार का changes किये बगे यनि magnitude वही रहेगी बस direction बदल जाएगी समझ महारी बच्छो तो यह एक basic concept था जो हमें ध्यान में रखना है second very important thing is the parallelogram method now what is the parallelogram method vector का addition करने की है कि यह दूसरी method है जिसको कहते है parallelogram method parallelogram laws अब यह क्या है नया parallelogram भी वही है देखे मान लो कि मेरे पास यह vector A है और मान लो कि मेरे पास यह vector B है अब मुझे इसका addition करना है पर नहीं हम कुछ ऐसा था कि vector का एक cuttel दूसरे का head यह vector यहाँ पे बनना चाहिए यह vector यहाँ पे बनना चाहिए तब ही तो addition होगा तो यातो में इसका जुठा यह vector मतलब vector को मैं move कर सकता हूँ क्योंकि हम free vector पड़ रहा है मैं यहाँ से एक ऐसा vector बनाओ जिसका नाम parallel इसकी का है B vector का parallel ही है magnitude भी वही रहने दू direction भी है वही रहने दू तो इसको कहता है equal vector एक तरप से A vector का B vector मैंने यहाँ पर बनाया इसका parallel अब मैं इनको join करूँगा इसको मैं join करूँगा तो यह होगा A vector और B vector का addition यानि A plus B होगा triangle ही low heap for low हुआ है और मान लिए से कि मैं A vector को यहाँ पर B vector को as it is rain है दू मैं A vector का कहते हैं न वो जूठा vector यहाँ पर बनाऊ जो A vector को parallel ही रहेगा और magnitude भी उतन ही रहेगी तो इसको मैं A vector कह सकता हूँ क्योंकि हम free vector पढ़ रहा है तो vector को मैं कहीं भी plane में मोग कर सकता हूँ दो चीजों को ध्यान में रखते हुए कि उसके magnitude वही बनी रहे उसके direction में कोई भी प्रकार का फरक ना पड़ी तो अब यह मुझे मिलेगा वो भी क्या मिलेगा देखो मैं यहाँ से join करूँ तो यह तो वही line है जो पूरा नी line थी पर नाम क्या उसका रहेगा B plus A तो आप diagram से देख पा रहे हो कि जो A plus B है जो vector A plus B है यह वही vector कौन है B plus A इसका मतलब यह हुआ कि A plus B और B plus A का result सेम ही होता है इसको कहते है इसको कहते है बच्चो commutative property ठीक है vector commutative property को follow करता है उसी प्रकार vector associative property को भी follow करता है associative property को follow किसे करेगा associative property क्या है associative property tell us associative property क्या कहती है कि यदि आपके पास तीन vector है A, B और C vector है आप पहले कोई दो vector को join करो फिर तीसरे vector को join करेंगे A, B और C vector आपके पास है और यदि आप पहले BC को join करेंगे फिर उसका sum A से करेंगे तो भी मिलने वाले result में कोई बदलाव नहीं आएगा इसका मलब है हम किसी के साथ किसी को भी add कर सकते हैं हम add करने के लिए independent है तो यह एक बढ़िया important property था इसको भी आप diagram से समझ सकते हो ठीक है और फिर हम देखते है multiplication of vector vector का multiplication multiplication vector हमने already देख लिया है बचो कि किस प्रकार से vector का multiplication करते है multiplication of vector vectors की multiplication multiplication मान लेज़ें कि मेरे पास एक vector है यह मेरे पास vector है जिसके length है यह जितनी ठीक है यह मेरे पास एक vector है जिसकी length है 2 unit जितनी है इसकी magnitude है 2 unit मान लो कि इसका मैं half करो इसका मैं half करो तो यह vector इतना ही बन जाएगा और इस vector का नाम हो जाएगा one by two a vector मानलो कि मैं इस vector को two से multiply कर दो यह ना two से multiply करू तो उसका जो magnitude है वो तो बदल जाएगा मानला initial point वहीं पे रहेगा और उसके जो land है ना यह आप देख पा रहे हैं यहाँ से यह a vector था जिसमें two unit का magnitude था अब यह two से multiply होगा तो कितना हो जाएगा four हो जाएगा इसलिए one two फिर वापस three और फिर वापस four और इस प्रकार से यह vector create होगा बोलो समझ मैं यह की नहीं कहने का मतलब vector को जो number से multiply होगा vector के magnitude में different आ जाएगा vector का magnitude उस number के हिसाब से बदल जाएगा समझ मैं या बच्चो अब मान लो कि मैं इस a vector है मेरे पास मान लो कि मेरे पास एक a vector है यह a vector का magnitude आप देख पा रहे हो one ही है मान लो कि मैं उसको minus one से multiply करूँगा तो initial point यहीं पे रहेगा direction क्या हो जाएगी change हो जाएगी और minus one से multiply करने से यह a vector बन जाएगा minus a ठीक है तो यह आप देख पा रहे हैं यहां से जो हम clearly यहां से देख पा रहे है ठीक है finally component of vector की और हम आगे बढ़ेंगे आपने वो बात तो मैंने starting में ही video lectures के अंदर पढ़ा दी है आपको की कोई भी vector का unit vector कैसे प्राप्त होगा खास याद रखना यह बहुत important है unit vector ठीक है ना किसी का मानलों की a vector का unit vector a cap से represent होता है और वो कैसे मिलता है vector a को उसके ही magnitude के साथ divide करू तो मिलता है unit vector बच्चो don't forget this thing this is very important a vector का unit vector कैसे मिलता है यदि a vector को उसके ही magnitude के साथ divide करने से मनला इवाइड कर दू तो a vector मिलेगा a vector का unit vector ठीक है बच्चो तो चलिए पढ़ते हैं component of vector vector के component components of vector vector के घटक vector के component बड़ा simple सा role है बच्चो vector के components में मैं जब लिखता हूँ कोई a vector में लिखता हूँ और उस vector को मानलो कि मैंने इस प्रकर से represent किया कि x i cap plus y j cap plus z k cap मानलो कि मेरे पास एक vector है जिसके अंदर उसके coordinate से x i cap y j cap और k cap तो यहाँ पे यह पहले तो vector है ठीक है यह क्या है vector है और यह vector के मैं दो component आपको दिखने जा रहा हूँ इस vector के दो component में पहला है scalar component scalar यह कुछ diagram से अच्छा हाँ scalar component इसका scalar component क्या होगा तो आप यहाँ पे देख पा रहे हूँ ना यह x है यह y है और यह z जो है ना वो उसके scalar component होंगे scalar component का दूसरा यह नाम है rectangular component ठीक है एक बार में चेक कर लो यही ठीक है इसका scalar component का दूसरा नाम है rectangular component rectangular component तो बताएए मैंने आपके सामने जो vector लिखा है उसके scalar component या तो rectangular component दोनों में से कोई भी नाम exam में आ सकता है तो वो क्या होगा सिर्फ x होगा सिर्फ y होगा और सिर्फ z होगा हमें ऐसे indicate करेंगे x, y, z यह क्या component होगे, scalar component होगे यानि सिर्फ और सिर्फ direction को indicate नहीं करते है, magnitude को indicate करते है जबकि vector component क्या होगे इसके vector component क्या होगे vector component बड़ा simple है बच्चो, बहुत simple है इसका vector component क्या होगा बहुत simple है यदि मैं x के साथ i cap को भी लिखू, यदि मैं x के साथ i cap को भी लिखू, फिर y के साथ j cap को भी लिखू, जेट के साथ k cap को भी लिखू, तो ये जो होगा बच्चो, ये होगा vector component, तो scalar components और vector components बड़ा easy है, ढूनना, कोई सधी, जैसे कि एक्जम्पल लेते हैं, इसके उपर एक एक्जम्पल लेते हैं, एक्जम्पल लेते हैं, मान लेते हैं कि मेरे पास एक vector है, जो है 3i cap, minus 2j cap, plus 7k cap, find the scalar component and vector component, find the scalar and vector component, of a, a vector के scalar और vector components, find करिये, तो बहुत simple है बच्चो, यहाँ आप ऐसा तीर लगाईए, और लिखिए scalar component, scalar component, मैं short में लिख रहा हूँ, components, it will be components, scalar component क्या होगा, तो ये होगा 3, फिर कोन होगा, minus 2, और फिर कोन होगा, 7, जबकि vector component क्या होगा, vector component, vector component होगा, 3i cap, minus 2j cap, और 7k cap, 7 है, ठीक है, ये 7 है, 7k cap, तो ये scalar component और vector component तूनना बड़ा easy होता है बच्चो, अब बहुत बार, mcq के अंदर, एक questions पूछा जाता है, कि a vector जो है न, a vector की position बताने होती है, a vector की position बताने होती है, मतलब आपको इस प्रकार का कोई vector दिया होता है, और उसकी position आपको indicate करने होती है, कि इसकी position find करी है plan में वो कहां होगा तो चलो वो भी आपको पढ़ा देते हैं वो बहुत simple topic है question देखते ही आज जाता है ऐसा question होते ही इटके मान लीजे कि मेरे पास एक vector है a और वो vector कुछ इस प्रकार का है कि x i cap plus y j cap plus z k cap इस प्रकार से मेरे पास एक vector है अब मान लीजे कि इसकी मुझे position बतानी है तो position जो है इसकी position का मतलब मेरा distance इसका distance बताना है तो आपको बता है distance कहीं जगा से कही reference point से बताना होता है अब यदि आपको ऐसा पूछा जाए कि find the distance of अलग से पान पेजी अलग से ले ले लेते हैं एक vector given है आपको जो है कुछ इस प्रकार से x i cap plus y j cap plus z k cap find the distance find the distance of vector a from from अब ये कहां कहां से पूछा जा सकता है कोई एक vector का distance कहां कहां से पूछा जा सकता है वो हम सिखने जा रहे है ना पहला तो पूछा जा सकता है वो from the any excesses from excesses है ना from excesses मैं यहां पर लिख दूँ from excesses कोई अलग-अलग excesses से जिस प्रकार से मान लेजी कि मैं आपको diagram बता दूँ यह है x, यह है y, यह है z और मान लेजी कि यहां पर एक vector कोई p point है और यहां से इसको ऐसा joint करो तो यह बन जाता है vector a और vector a की location यहां पर x, y और z के हिसाब से है ठीक है, तो यह a vector जो है उसका distance अलग-अलग excesses से कितना होगा मतलब यह p point excesses, x excesses से कितना far होगा, कितना दूर होगा, कितना away होगा, y से कितना away होगा, z से कितना away होगा, समझ में आ रहे हैं न बाद, 3D में हैं बचो यह थोड़ा 3D type का मामला है, समझ में पढ़ेगा, p point क distance, x से कितना है, ऐसा यदि पूछे, तो आप लोगों को पहले तो vector a बनाना है, यहाँ पर आपको लिखना है, vector a is equal to, i cap, j cap, k cap को थोड़ी दिर के लिए भूल जाओ, और सिर्फ लिखो x, y और z, बोले तो यहाँ जो number होते वही लिखना है, 3, minus 2, 7, तो 3, minus 2, 7, जो भी number द distance कितना है, वो निकालना है, तो माल लेजिए कि मैं x सक्सी से पहले ढूणना चाहता हूँ, है ना, distance from x सक्सी, distance from x सक्सी, तो आपको simple सा क्या करना है, x को ढग देना है, है ना, ऐसे आप x को ढग दीजिए, x को ढग दिया, तो आपके पास क्या बचा, y, z बचा ना, तो root मे लिखे, y का square, plus z का square, simplify कर दीजिए, answer प्राक्त कर लीजिए, यदि आपको ऐसा पूछे, distance from, distance from y axis, y axis से इसकी दूरी कितनी होगी, तो आपको कुछ नहीं करना है, बचो, किसको ढग देना है, बोलो, y को, जिसका पूछा है, उसको ही ढग दीजिए, y को ढग दीजिए, तो आपके पास क्या बचा है, x और z बचा ना, x square, plus z square, आपको ऐसा कुछ है, distance from, distance from z axis, तो z को ढग दीजिए, क्या बचा आपके पास, root में, x square, plus y square, तो ये बचो, x से distance कैसे प्राप्त करते है, वो हमने देखा, यदि आपका question इस पर करसा ही है, कि find the distance from plane, find the distance from plane, अलग-अलग plane से, मन लीजिए कि पहला questions ऐसा है कि from x y plane, from x y plane, x y plane से इसके दूरी कितनी है, है न, x y plane से, तो यहाँ पे देखिए, x y plane बोले तो क्या, ये वाला plane, ये आप देख पा रहे हो ना, ये, ऐसा ऐसा बहुत बड़ा एक plane है, ऐसा, इस plane से ये point कितना दूर है, तो z होगा, क्योंकि x और y तो 0 होगए, न, आप यहाँ से नीचे आओ, नीचे आओ, तो सिरह आप z में नीचे आ रहे हो, x और y दिरे-दिरे 0 होता जा रहा है, है न, x भी 0 होगए, y भी 0 होगए, इसके मतलब ये दूरी होगए, कितनी, z इतनी, तो आपको क्या करना है, जब plane से पूछे, from plane, from plane पूछे न, तब आपको जो plane बोला है न, उस plane को ढग देने का, इधर x, y, z में से, आप x, y plane से दूरी find करना चाहते हो, तो आप x, y को ढग दो, ऐसे करके ऐसे ढग दो, तो कौन बचा, z बचा न, तो लिखिए, from z होगा, distance from x, y plane होगा, mode में z, अब ये mode का मामला क्यों आया, क्योंकि बचो, z negative भी तो हो सकता है न, पर distance का भी negative थोड़ी होती है, ठीक है, from x, y, from y, z plane, यदि आपको y, z plane के बारे में पूछे, तो किसको ढग देने का, इधर देखिए, इधर, इधर देखिए, y, z को ढग देने से क्या बचे का, सिर्फ x बचेग इस p point की दूरी, x, z plane बोले, तो ये वाला, vertical plane, इधर, इधर, ये वाला plane से दूरी, तो वो कितनी होगी, x, z को ढग दो, तो कितना होगा, y होगा, तो mode में लिखूंगा, मैं y, so finally, हमने देखा, कि कोई एक vector होता है, और उस vector की दूरी, या तो axis से ढूनने को का है, या तो plane से ढूनने को का है, जिसको ढूनने को का है, उसको ढग दीजिए, और इस प्रकर से आराम से आउं फाइन कर सकते हैं, ठीक है, आपके सामने paper के अंदर, mobile के अंदर पूरा shooting नहीं आप आ रहा है, पर आप तरह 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 वीडियो पोस करके लिखते जाना साथ साथ में, ठीक से तो magnitude is इतनी है, वो तो आपको पता ही है, यहाँ पर origin है, मैं किसी को नहीं ढखना है, यदि किसी को नहीं ढखना है, तो मैं क्या लिखूंगा, from the origin, distance from the origin, मैं पूरी लाइन नहीं लिख रहा हूं, distance from the origin, distance from the origin, कितना होगा बच्चो, root में, x square, y square, z square, अरे किसी को भी नह लिखने का, direct लिख देना, x square, y square, और z square, तो ये दूरी होगी बच्चो, अब की direct origin से, समझ में ही बात, इसके उपर भी questions आता है, कही बार MCQ में, उम्मीद्य आपको समझ में आ गए होगा, थोड़ा याद रख लेना पड़ेगा इसमें, second important thing, आपको लोगों को, यदि दो वेक्टर्स दिये जाए हैं ना, माली जी यही पता रखते हैं, कि मार लोग कि मेरे पास, if two vectors are given, if two vectors are given, बचो theory चल रही है, और सोते सोते वीडियो कभी मत देखना, सोते सोते वीडियो देखने से नीद आ जाती है, आराम से, बढ़िया तरीके से, इसलिए जब आपको नीद ना आए, तब ये वीडियो देखना, जब पढ़ाई कर रहे हो, तब बैठे बैठे पढ़ाई करो, हा प्लास A2 जे केप, प्लास A3 के केप, और मानलेज़े मेरे पास एक दूसरा वेक्टर है B, B1 आई केप, प्लास B2 जे केप, प्लास B3 के के केप, B1, B2, B3, और A1, A2, A3, respectively different components है, A और B के scalar component है, यदि आई केप, जे के के केप को साथ में बोलेंगे, तो होगा वेक्टर के के component, अब देखे, अब मजाए क्या देखना, यदि मेरे पास दो वेक्टर है, और यदि मुझे इसका सम करना है, तो थोड़ी properties है, दो वेक्टर के साथ, थोड़ी property है, वो properties आप बचो ध्यान से पढ़ लीजिएगा, उमीद्या पढ़ेंगे, पहली property है, जब-जब लोबत आ i-cap, plus, j-cap, j-cap वाले को add करो, यानि a2, plus b2, j-cap, plus, k-cap, k-cap वाले को add करो, a3, plus b3, k-cap, तो यहां से आप देख पा रहे हो, a1, b1, a2, b2, और a3, b3, यानि जो i-cap है, j-cap है, और k-cap है, उनको ही हमने add किया, यह addition का बड़ा simple low है, ठीक है, आप लोगों को समझ में आ गया ह होगा, दूसरी बात, यदि vector a और b को minus करना हो, तो same thing, i-cap, i-cap वाले को पकड़ो, और minus करो, plus, j-cap, j-cap वाले को पकड़ो, यानि यहां पे a2 और b2 है, तो मैं यहां पे लिकूंगा a2 minus b2 j-cap, plus, k-cap के अंदर a3, b3 लिकूंगा, a3 minus b3, और लिकूंगा k-cap, तो यह उसका minus का नियम हो गया, और यदि आपको दो vector का, दो vector में से किसी भी एक vector को, आपको multiply करना है, मान लिजे कि मुझे scalar number कोई lambda है, हो सकता है, वो 3 हो, minus 2 हो, minus 1 by 2 हो, कुछ भी हो, उसको मुझे a के साथ multiply करना है, सिर्फ a के साथ है, b के साथ नहीं, b के साथ भी कर सकते है, same method याद र lambda a3 के, उसी प्रकार सोच ये, lambda b, यानि b vector के साथ multiply करना होगा, तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, आप सोच ले ना बच्चो, ठीक है, सोच सकते हो, सोचने के लिए, आप capable भी हो, तो चलिए, यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं, और एक last topic पट लेते हैं, और उसके बा चलिए तो last thing है, कि दो vectors को, equal vector कब कहा है, equal vectors, two vectors are said to be equal, if and only if, मान दिजे मेरे पास एके vector a है, जो है a1, i cap, b1, a2, a2, j cap, और a3, k cap, और मान लिजे कि मेरे पास एक दूसरा vector है, यहीं पर नीचे लिग दूँ बच्चो, b1, i cap, b2, j cap, and b3, k cap, यह दो vector equal है, ऐसा question बोल रहा है, समझेगा बात को, यदि यह दो vector equal है, ऐसा question बोल रहा है, तो समझ लिजेगा, उसके i cap के components, j cap के components, और k cap के components, equal होंगे, जानी, a1 equal to b1, a2 is equal to b2, and a3 is equal to b3, मान लिजे इस प्रकार की conditions create हुई, तो ही दो vector equal है, अन्याथा दो vector equal नहीं होंगे, तो equal vector के लिए ये बात note करनी होगे, बच्चों आपको, two vectors are side to be equal, if there's corresponding elements, corresponding जो उसके components है, वो भी same होंगे, समझ मैं ही बात, और, यहाँ पर दूसरी बात है ये, कि, collinear vector किसको कहेंगे, what is the meaning of collinear vector, collinear vector का मतलब आप definition तो जानी चुके हो, कि जो vector आपस में parallels होंगे, उसको collinear vector कहेंगे, तो collinear vector आपको मान लिजे कि दो vector ही दिये हुए है, मान लो मेरे पास एक vector है, जो है a1 i cap, a2 j cap, और a3 k cap, और एक दूसरा vector है b, b1 i cap, b2 j cap, और b3 k cap, यदि ये collinear है, तो मुझे कैसे पता चल लेगा, कि ये collinear है, तो आपको इस vector में और इस vector के अंदर ध्यान से देखने से पता चलेगा, कि a1 i cap, a2 i cap, a3 k cap, ये जैसा है, वैसा है यहाँ पे सामने, b1 i cap, b2 j cap, और b3 k cap, बन जाता है, यदि उन में से मैं कोई एक common real number lambda बहार निकल दू, तो, तपापड़ा सबको, ये दो vectors आपस में collinear तभी बन जाएंगे, जब दोनों vectors के अंदर ध्यान से देखने से पता चलेगा, कि इन में से कोई एक common lambda बहार निकलने के बाद, यदि मैं इस vector को देखू, तो इसकी photo complete to complete इसके जैसी ही होगी, समझ मैं ही बाद, हमार exercise का equation भी है, इसके जैसा exercise का, exercise 10.2 का equation है, आपको दिखा देता हूँ मैं यहाँ पर, यहाँ पर आप देखिए, जिदि आपको NCRT के अंदर दिखने को मिलेगा तो, show that vector ये वाला और ये वाला are collinear, तो जाईर से बात है, इस vector के अंदर और इस vector के अंदर ध्यान से देखने से पता चलेगा, इन में से कोई एक common निकल सकता है, मैं minus 1 by 2 निकालो, इस में से मैं minus 1 by 2 बाहर निकालो, तो इसकी photo copy to copy इनके जैसी ही हो जाएगी, यदि इस vector में से, यहां से देखेगा, यदि इस vector में से मैं minus 1 by 2 बाहर निकालो, तो इनकी photo, इनके जैसी हो जाती है, यह वही बात हुए बच्चों, ठीक है, यह यही बात हुए, कि A1 I cap, A2 I cap, J cap, यहां पर J cap आएगा, A1 I cap, A2 J cap, और A3 I cap, keep photo, copy to copy, इनके जैसी कब होगी, जब दूसरे vector में से मैं कुछ lambda बाहर निकाल सकता हूँ, तो अन्याथा नहीं, यदि इस पर करके, आप परिस्टेती generate कर पावे, दो vectors के अंदर, तो समझ लेजेगा, कि यह दो vector कैसे है, को linear vector है, और इसके आगे, कोई एक theory तो बागी नहीं बच जाती है, आप NCRT में एक बार देख लूँ, तो यहाँ पे सारी conditions हमने देख ली, हाँ, एक बड़ी important चीज है, last things, it is very very most important things, NC, MCQs के लिए, ठीक है, direction of cosine ढूनना बहुत आसान है, आपको पता है, direction of cosine, हमने offline lectures के अंतर हमने class में पढ़ा था, direction cosine किसको कहते हैं, पर यहाँ पे एक चीज आप याद रखना, कि यदि आप, cos alpha, cos beta, या तो पहले में, मेरे मान लोग मेरे पास एक vector है, A1 i cap, A2 j cap, और A3 k cap, यहाँ पे A1, A2, और A3 का, A1, A2, A3 को हम क्या कहते हैं, A1, A2, और A3 को हम scalar component कहते हैं, या तो rectangular component कहते हैं, या तो इसका तीसरा नाम है, direction ratio, क्या है, direction ratio, यह direction ratio होगा, ठीक है, जबकि direction cosine क्या होगा, यदि मुझे direction cosine ढूनना है, इसका direction cosine ढूनना है, तो मैं क्या करूँगा, cos alpha, cos beta, cos gamma, इसकी value बच्चो, vector A जितनी नहीं होगी, क्यान ससुनिएगा, मैं जो बोल रहा हूँगो, cos alpha, cos beta और cos gamma को कहते हैं, direction cosine, यह direction cosine कितना होगा, vector A जितना नहीं होगा, vector A के unit vector जितना होगा, this is very very most important part of MCQs, यह बच्चो MCQs, चाहे वो गुजकेट के हो, चाहे वो board exam के हो, चाहे वो ZW के हो, यह part सबसे ज्यादे important है, cos alpha, cos beta और cos gamma, आप लोगों को मिल सकता है, कोई vector A के, unit vector के, या आपको पता है unit vector कैसे मिलता है, या आप ऐसा लिख सकते हो, cos alpha, cos beta और cos gamma, is equal to vector A को, UC के ही magnitude से divide कर दू, तो मुझे cos alpha, cos beta और cos gamma, respectively मिल जाएंगे, तो direction of cosine इसको कहते हैं, और direction of cosine तुनना बहुत easy है, ठीक है, बहुत यानि बहुत easy है, next lectures के अंदर, हम example start करेंगे, अब यह थोड़ा time है, तो चलिए start करी देते हैं, example, example start करते है, चलिए बुच्वा, start करते है, example right, example number 4, NCRT textbook के अंदर, देखें, यहाँ पर NCRT textbook में, आपके सामने प्रस्तूत करता हूँ, NCRT textbook देखें, यहाँ पर क्या कहा है, find the value of x, y and z, so that the vector a, this one, and vector b are equal, equal vector की क्या थी यह रही थी, याद करो, अभी क्या अभी में आपको यहाँ पर पढ़ाया था, equal vector किसको कहते हैं, देखें, equal vector तभी परसंभव है, यदि यह दोनों-दोनों कैसे होंगे, same होंगे, a1, b1, a2, b2, a3, b3, same होंगे, तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो, यदि इसको मुझे equal vector बनाना है, इसको मुझे equal vector बनाना है ना, और मुझे find करना है x, y, z के value, find x, y, z value, so that the vector this one, एक तो यह वाला vector, and एक तो यह वाला vector, equal है, question चिल्दा चिल्दा कर कह रहा है कि यह equal है, तो x, y, z के value क्या होगी, तो बड़ी simple सी कहानी है, बहुत easy questions है, ऐसा example solve किया ही नहीं जा सकते, आपके लिए, बारवीर standard के बच्चों के लिए, example solve करना, उसका अपमान करने जैसा है ना, तो यहाँ पर मैं, example 4 कर देता हूँ, यह मेरे पास एक वेक्टर दिया है, a, ncr, t ना, जो दिया है, x, i, cap, 2, j, cap, और z, k, cap, दूसरा वेक्टर दिया है, बच्चों भी, और वो है, 2, i, cap, y, j, cap, and plus k, cap, अब यह दो वेक्टर रिक्वाल है, यह दो वेक्टर रिक्वाल है, तो find करो, y, x की value, y की value, और z की value, तो सोचिए, यह दो वेक्टर रिक्वाल है, तो x की value कितनी होगी, x की value, i, cap, i, cap को equal कर दो, j, cap, j, cap वाले को equal कर दो, तो y की value होगी, 2, and z की value, यहाँ पे कुछ नहीं है, तो 1, तो this is your बच्चों answer, let us, example number 4 complete हो गया है, अब हम करेंगे example number 5, example number 5 में लिखा है, vector a, let vector a, i, cap, plus 2, j, cap, and, vector b, 2, i, cap, plus j, cap है, 2 questions आपको पूछा है, पहला questions है यहाँ पे, इतना given data देकर, पहला question पूछा है आपको, कि is, magnitude of vector a, is equal to magnitude of vector b, ऐसा question mark पूछा है, और दूसरा question पूछा है, are they equal, are they equal, यह दूसरा question पूछा है, दो नोगा answer बड़े, खुशी से दे सकते हैं, बच्चो पहले तो magnitude ढूण लेते हैं, vector a की magnitude ढूणना, बड़ा आसान होता है, चलिए, i, cap, के साथ बाजू में कौन है, 1, उसका square, plus, j, cap, के बाजू में कौन है, 2, उसका square, तो यह कितना होगा, 1 का square 1, 2 का square 4, तो 1 plus 4, so it will be, mode root 5, magnitude of a getting root 5, now what is the magnitude of b, magnitude of b, ढूणते हैं बच्चो, यहां पे, यह होगा 2 i, cap, यहां पे i, cap, यहां पे question केंदर i, cap है, तो देखिए, magnitude of केंदर root के अंदर, i, cap का साथीदार, यहां पे 2, उसका square, plus, j, cap का component, 1, तो आप देख पा रहा हो, यह होगा, 2 का square 4, यह है 1, तो यह भी मिला root 5, ठीक है, तो यहां पे mode, sorry, magnitude of a and magnitude of b, आर से हैं, तो हम यहां पे कहेंगे कि yes, both magnitudes are equal, right, both magnitudes are equal, but they are the same, क्या यह दोनों equal है, त्यान से दीखे, क्या यह vector equal है, तो अभी हमने पढ़ाता है, vector equal तो भी होंगे, जब उसके corresponding component भी same होंगे, तो यह 2 है, यहां पे 1 है, जेकेप का बाजुवाला 2 है, जबके जेकेप का बाजुवाला 1 है, इसलिए हम यहां पे लेकेंगे no, both vectors are not equal, both vectors are not equal, यह vectors equal vectors नहीं है, समझे भी बात, तो यहां तक रखते हैं, example number 6, 7, 8, आपके में बहुत easy है, next lectures के अंदर हम उसको discuss करेंगे, ठीके बच्चो, bye-bye,